Hello friends, welcome to Magnet Brains. This is Pankaj Rathore और मैं आप लोगों का वैदिक मैथमेटिक्स का एजुकेटर, टीचर और फैकल्टी हूं। आप लोगों को मैं बता दूं कि Magnet Brains में किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक course wise, chapter wise, book wise, NTSC olympiad, state board, Hindi medium, English medium में पूरे कोर्सेज जो हैं वो 100% फ्री अवेलेबल है। आपको यहाँ पर दो या तीन वीडियोस देखने के बाद पेड सब्सक्रिप्शन भी नहीं लेना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर पूरा कोर्स जो है वो 100% फ्री अवेलेबल है, वो भी क्वालिटी कंटेंट बेस्ट फैकल्टी द्वारा प्रोवाइड कराया जाता है। तो आपको करना क्या है, आपको सिर्फ मेहनत करनी है, पढ़ाई करनी है और यहाँ पर आपको सारा कंटेंट जो है वो 100% फ्री अवेलेबल यहाँ पर आपके लिए है। बस आप लोग पढ़ाई करिए और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपको बेस्ट कंटेंट यहाँ पर मिलेगा। तो चलिए, हमारी आज की जो वैदिक मैथमेटिक्स की सीरीज का जो चैप्टर है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छा चैप्टर है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इस चैप्टर का नाम है multiplication with a series of ones. पिछले वाले पार्ट में हम लोगों ने multiplication with a series of nines देखा था, जिसमें इक्वल नंबर ऑफ नाइन्स थे और हायर नंबर ऑफ नाइन्स थे। यहाँ पर इक्वल नंबर ऑफ नाइन और हायर नंबर ऑफ, मतलब इक्वल नंबर ऑफ वंस और हायर नंबर ऑफ वंस की आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस नहीं देखनी है। यहाँ पर सिंपली हमें जो डिजिट वन है उससे बनाए हुए नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो उसके लिए मैंने अलग-अलग कुछ वीडियोस बनाए हैं, जिसमें कि सबसे पहले हम 11 से मल्टीप्लाई करना सीखेंगे, फिर हम ट्रिपल वन से मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। मतलब हम सिंपली जो वन से जो नंबर बन रहा है that is 11 या ट्रिपल वन या फोर टाइम्स वन, इसमें अलग-अलग क्या रूल लगेगा और वो रूल बहुत ही मिलते जुलते हैं। अलग-अलग मैं इसलिए पढ़ाऊंगा ताकि वहां पर थोड़ी सी क्लैरिटी हो कि एग्जैक्टली जो डिफरेंस है वो छोटा सा जो डिफरेंस है वो क्या है वो हमें समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं multiplication with a series of ones. और हमारा ये जो वीडियो है इसमें है मल्टीप्लिकेशन विद 11 जो है वो हम यहाँ पर सीखेंगे। सो ध्यान से देखिए, मल्टीप्लाई 32 बाय 11, यहां पर एक नंबर है जिसको मैं 11 से मल्टीप्लाई कर रहा हूं। यहां पर नंबर ऑफ डिजिट का कोई रोल नहीं है। नंबर ऑफ डिजिट, जैसे यहां पर आप बोलेंगे कि सर यहां पर तो आप दो बार वन यूज कर रहे हैं, तो ऊपर भी आपकी जो डिजिट्स यूज हुई हैं वो भी टू ही हुई हैं। यहां पर ज्यादा डिजिट या कम डिजिट भी यूज हो सकती हैं, जरूरी नहीं है कि इक्वल नंबर ऑफ डिजिट ही हम यूज करें। फिर से सुन लीजिए, यहां पर ज्यादा या कम डिजिट भी यूज हो सकती हैं, रूल यही का यही अप्लाई होगा, यहां पर कोई भी डिफरेंट रूल नहीं बनेगा। हाँ, डिफरेंट रूल कहां से बनेगा, जब हम नंबर ऑफ वंस जो है वो चेंज करेंगे। तो सबसे पहले यहां पर ध्यान से देखिए, हम जो मेथड यूज करने वाले हैं वो मेथड एग्जैक्टली है क्या, उसका हम थोड़ा सा एक बेसिक बेस तैयार कर लेते हैं। उसके बाद हम लर्न करेंगे कि 11 से कैसे मल्टीप्लाई करना है, ट्रिपल वन से कैसे करना है, फोर टाइम्स वन से कैसे करना है। आप सभी बहुत ही आसानी से कर लेंगे। तो चलिए, सबसे पहला काम हमें 11 का जो स्क्वायर होता है वो क्या होता है, वो होता है 121। 11 का स्क्वायर क्या होता है, 121। मैं बेस तैयार करा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। ट्रिपल वन का स्क्वायर क्या होता है, तो ध्यान से देखिएगा कितनी बार वन है यहां पर, थ्री टाइम्स वन है। जब थ्री टाइम्स वन है तो आप स्टार्ट करिए वन से, इसके बाद टू, इसके बाद थ्री, क्योंकि थ्री टाइम्स वन थे, थ्री तक जाइए, उसके बाद वापस से आप इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते चले जाइए और यही होता है इसका स्क्वायर। सेम चीज, सेम रूल यहां पर भी अप्लाई हुआ था। कितने वन है, दो बार वन है, दो बार वन है तो हमने स्टार्ट किया वन से, टू तक मैक्सिमम गए और उसके बाद वापस से रिड्यूस करते हुए वन तक। अगर मान लीजिए फोर टाइम्स वन है और उसका अगर हमें स्क्वायर करना है तो ध्यान से देखिए क्या होगा स्क्वायर, यस वन टू थ्री फोर, फिर रिड्यूसिंग थ्री टू वन। मान लीजिए one two three four five six seven, अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे, यस क्या होगा, one two three four five six seven, seven तक गए। अब हम वापस से डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखेंगे six five four three two one. This is a basic rule और ये रूल जो है वो बहुत ही सिंपल सा रूल है कि जितने नंबर ऑफ वंस हैं हम उतने नंबर तक जाएंगे, स्टार्ट करेंगे वन से ही और उसके बाद वापस से डिक्रीजिंग ऑर्डर में हम क्या कर देंगे, वन तक चले जाएंगे। तो आप एक तरह से यहाँ पर क्या देखेंगे कि जितने नंबर ऑफ वन होते हैं हम मैक्सिमम वहां तक जाते हैं और उसके बाद वापस डिक्रीजिंग ऑर्डर में आ जाते हैं। अब यहां पर जो multiplication हम करने वाले हैं वहां पर हम इन्हीं नंबर का यूज करने वाले हैं और इससे एक रूल क्रिएट करेंगे जो कि बहुत ही आसान है, क्योंकि इसको याद रखना बहुत आसान है तो वो रूल भी जो है वो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो अभी जो हम देखने वाले हैं वो क्या है, वो है डबल वन से मल्टीप्लाई करना, मतलब टू वंस जो है उनसे हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो ध्यान से देखिए, ये जो आपके पास आंसर आया है दैट इज वन टू वन, इसको मैं रीड लेफ्ट से राइट कर रहा हूं, बट इन नंबर को हमें जो यूज करना है वो हमें करना है राइट टू लेफ्ट। जैसे कि जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई भी हम राइट टू लेफ्ट ही करते हैं। हम देखिए सबसे पहले इससे मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इससे करते हैं, तो पहले राइट साइड वाला फिर लेफ्ट साइड वाला। तो इसलिए यहाँ पर जो रूल भी हम यूज करेंगे वो राइट से लेफ्ट की तरफ यूज करेंगे।
अब ये जो सबसे पहले हमने देखा राइट से लेफ्ट की तरफ मूव कर रहे हैं, सबसे पहले हमें रास्ते में वन मिला, उसके बाद टू मिला और उसके बाद वन मिला। तो ये वन का मतलब क्या है, ध्यान से देखिए। वन का मतलब ये है कि यहाँ पे हमें सिंगल नंबर को यूज करना है, यहाँ पर हमें सिंगल नंबर को यूज करना है। टू का मतलब यहाँ पर हमें दो नंबर को यूज करना है और यहाँ पर वन मतलब अगेन यहाँ पर सिंगल या हमें वन नंबर को यूज करना है। तो राइट से लेफ्ट की तरफ स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले सिंगल नंबर लेना है, फिर टू नंबर लेना है और फिर सिंगल नंबर लेना है। सिंगल नंबर लेना है, फिर टू नंबर और वन नंबर, मतलब वन टू वन। चाहे आप लेफ्ट से राइट रीड करो या राइट से लेफ्ट यूज करो, लेकिन हम इसको राइट से लेफ्ट इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि यहां पर भी हम कैलकुलेशन राइट से लेफ्ट ही करेंगे। नेक्स्ट ध्यान से देखिए, जब हम ट्रिपल वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम वहां पर क्या करने वाले हैं, अगेन हम यहां पर राइट टू लेफ्ट जाएंगे। सबसे पहले सिंगल नंबर, फिर डबल नंबर, फिर थ्री नंबर, फिर टू नंबर और फिर one number. One two three two one, तीन बार वन है तो मैक्सिमम थ्री तक जाएंगे, वन से स्टार्ट करेंगे, मैक्सिमम थ्री तक जाएंगे, वापस रिड्यूस करते हुए वन तक आ जाएंगे। अब यहां पर रूल देखिए कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहला काम ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला काम हमें करना क्या है, 32 का multiplication 11 से करना है। 32 का multiplication 11 से करना है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, सबसे पहले राइट से लेफ्ट स्टार्ट करना है। 11 मतलब ये 11 रहा, मैक्सिमम दो वन है, यहाँ पर दो वन है तो स्टार्ट करेंगे हम 1 से 2 तक जाएंगे और वापस रिड्यूस करेंगे 1 तक। सबसे पहले हमें राइट हैंड साइड की सिंगल नंबर चाहिए जो कि क्या है, 2। सिंगल नंबर है तो वैसा का वैसे ही लिख दिया। अब हमें कितने नंबर चाहिए, हमें दो नंबर चाहिए। दो नंबर चाहिए तो अगेन हम राइट से स्टार्ट कर रहे हैं, तो जो पेयर बनेगा वो इन दो नंबर का बनेगा। ये पहले सिंगल नंबर था हमारा और फिर हमारा ये दो नंबर का पेयर बना, 3 और 2 है इसमें। दोनों को हमें यहाँ पर क्या कर देना है, ऐड कर देना है। जो भी यहाँ पर नंबर आएंगे, ध्यान से देखिए, मैं इसको हटा देता हूं, ये हमारा 1 नंबर, ये भी हमारा 1 नंबर और ये आपका 2 नंबर। एक से ज्यादा जो भी नंबर आएंगे आपको उनको क्या करना है, उनको आपस में ऐड करना है, मल्टीप्लाई नहीं करना है। तो ये 3 और 2 दोनों को ऐड किया, क्या हो गया, 3 और 2 को ऐड किया 5 हो गया। इन दोनों नंबर को आपने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। सबसे पहले आपने क्या किया, सबसे पहले आपने इस 2 को यूज किया। सेकेंड स्टेप में क्या किया आपने कि ये जो 32 था इन दोनों को यूज किया और आपने करा क्या इसमें, 3 और 2 दोनों को ऐड करके यहाँ पर 5 लिख लिया।
थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, हम वन से स्टार्ट किया था, टू तक गए थे, वापस से वन तक जाएंगे और क्योंकि हम अब लेफ्ट हैंड साइड पहुंच चुके हैं तो लेफ्ट हैंड साइड वाला सिंगल नंबर चाहिए, तो ये लेफ्ट हैंड साइड वाला सिंगल नंबर जो कि थ्री है, तो आपका आंसर हो गया थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी टू। आपका आंसर हो गया थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी टू। बहुत लोग इसको इस तरीके से सिखाते हैं कि आप सिंपली क्या करिए, इस डिजिट को यहाँ लिख दीजिए, इस डिजिट को यहाँ लिख दीजिए और ये बीच वाली डिजिट में आप क्या कर दीजिए, दोनों को ऐड करके लिख दीजिए। ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन मैं ये मेथड इसलिए बता रहा हूं कि जब नंबर ऑफ वंस बढ़ जाएंगे या जब डिजिट्स जो है, ये टू डिजिट जो मैं यूज कर रहा हूं थर्टी टू, जब ये बढ़ जाएंगी तो ये रूल से आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि वहां पर हमारा आंसर क्या आने वाला है। ये डबल डिजिट के लिए तो बहुत आसान है कि आपने राइट वाले को यहां लिखा, लेफ्ट वाले को यहां लिखा, दोनों को ऐड करके लिख दो, you will get the answer. तो ये रूल तो बिल्कुल जो हम अभी मेथड यूज कर रहे हैं ये वही चीज है, लेकिन जब नंबर ऑफ डिजिट्स बढ़ेंगी तो वहां पर आपको ये डायरेक्ट करने में प्रॉब्लम आएगी। मैं जो आपका बेस बना रहा हूं इस बेस के हिसाब से आप बहुत ही आसानी से जो है कैलकुलेशन कर लेंगे। तो सबसे पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए सो that ये वाला जो रूल है ये आपके दिमाग में बैठ जाए, और फिर जो है मैं आगे और एडवांस लेवल पर चलता हूं, नंबर ऑफ डिजिट्स को बढ़ाता हूं तो आपको और अच्छे से क्लैरिटी जो है वो मिल जाएगी। चलिए अब हम देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, जिसमें कि अगेन दो ही डिजिट हैं, अगेन यहां पर दो ही डिजिट हैं, लेकिन क्योंकि यहां पर कैरी ओवर आएगा इसलिए मैंने ये स्पेशल केस अलग से ले लिया है। Again we'll start from right hand side, we'll go to left hand side. Right hand side में सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें चाहिए सिंगल डिजिट। सबसे पहले सिंगल डिजिट राइट साइड की, ये रहा सेवन। फिर पेयर का साइज बढ़ गया, कितना हो गया मैक्सिमम, क्योंकि दो ही वन है, मैक्सिमम टू साइज तक जाएगा, ये आ गया सेवन और फोर इलेवन हो गया, वन लिख दिया, कैरी ओवर वन चली गई। हमेशा सिंगल डिजिट ही लिखनी है, जो बचा हुआ होगा वो आपका कैरी ओवर हो गया। अब वन से मैक्सिमम टू तक जा चुके हैं, अब वापस रिड्यूस करेंगे, वापस वन पे जाएंगे और वन कहाँ का, लेफ्ट हैंड साइड वाला, तो ये हो गया आपका सिंपली फोर, कैरी ओवर वन था, जोड़ दिया, आंसर हो गया फाइव वन सेवन। वापस से बता देता हूं, इलेवन का स्क्वायर आपका वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन था। राइट से लेफ्ट की तरफ जाएंगे, सबसे पहले सिंगल नंबर यूज किया राइट साइड का, डबल नंबर यूज किया, दोनों को ऐड कर दिया, फिर लेफ्ट हैंड साइड का सिंगल नंबर यूज किया, कैरी ओवर था वो जोड़ दिया एंड हमें आंसर जो है वो यहां पर मिल गया। बहुत ही सिंपल है, वन टू वन, राइट से स्टार्ट किया लेफ्ट तक गए, राइट से स्टार्ट किया लेफ्ट तक गए, वन टू वन, याद रखना इस चीज को। चलिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में अब देखिए मैंने यहाँ पर नंबर ऑफ डिजिट्स जो है वो इंक्रीज कर दिए। मल्टीप्लाई अभी भी हम 11 से ही कर रहे हैं और जब 11 से कर रहे हैं तो वही 1 2 1 जो है वो यूज होगा। लेकिन जब डिजिट्स बढ़ गई हैं तो कैसे यूज होगा, यहां पर क्या दिमाग लगाना है, ध्यान से देखिए। हमारे पास नंबर है 364 इंटू इलेवन, ध्यान से देखिए, और यहां पर जब हमारे पास ऊपर 3 डिजिट्स हैं तो अगेन हम स्टार्ट जो करेंगे वो कहां से करेंगे, वो हम राइट से लेफ्ट की तरफ ही करेंगे। सबसे पहले राइट में हमने सिंगल डिजिट लिया जो कि कौन है, 4, तो 4 को लिख दिया। फिर सिंगल के बाद क्या आता है, सिंगल के बाद डबल आता है, डबल आ गया, 6 और 4 को ऐड कर दिया, 10 हो गया, कैरी ओवर 1 चला गया। अब ध्यान से देखिए, क्योंकि 11 का जो स्क्वायर होता है वो होता है 121, हमें राइट से लेफ्ट की तरफ जाना है, 1 हम यूज कर चुके हैं, 2 हम यूज कर चुके हैं, अब आता है 1 की बारी। अब आती है किसकी बारी, अब आती है 1 की बारी। लेकिन ध्यान से देखिएगा, जब तक ये जो मैक्सिमम नंबर वाला, ये जो, जो भी नंबर यहां पर मैक्सिमम होगा, जितने नंबर हैं वही मैक्सिमम होगा। भाई 2 1 है तो बीच में 2 आएगा, ट्रिपल वन का स्क्वायर करते हैं तो मैक्सिमम बीच वाला कौन सा आता, 3 आता, मैक्सिमम बीच में क्या आता, 3 आता। तो जो भी मैक्सिमम वाला नंबर है वो जो बार हम यहां पर लगा रहे हैं वो जब तक शिफ्ट होके लेफ्ट हैंड साइड में नहीं आ जाता है तब तक आपको रिड्यूस नहीं करना है। तो ये जो 2 वाला हमारे पास 2 नंबर का जो पेयर है वो ध्यान से देखिए, 2 नंबर का पेयर जो है ये अभी हमने राइट हैंड साइड में लिया हुआ है। अब आप क्या करेंगे, इसको शिफ्ट करेंगे लेफ्ट हैंड साइड, एक डिजिट, एक डिजिट लेफ्ट हैंड साइड आप शिफ्ट करेंगे। तो अब आप ये जो डबल नंबर का जो पेयर है वो कहाँ यूज हो जाएगा, वो लेफ्ट हैंड साइड में चला गया। जब वो लेफ्ट हैंड साइड में चला गया तो ध्यान से देखिए अब कौन सी कौन सी दो डिजिट आ गई, 6 और 3, कितने हो गया इस इन दोनों का एडिशन 9, 9 में एक जोड़ा 10 आ गया, कैरी ओवर अगेन 1 आ गया। अब आप देखिए जो मैक्सिमम साइज था 2 नंबर वाला वो आपका लेफ्ट हैंड साइड पे पहुंच चुका है। तो अब मैं 1 पे जा सकता हूं और 1 पे गया तो ये हो गया 3, 3 में एक जोड़ा तो ये हो गया 4, आपका आंसर आ गया four double zero four, four double zero four. फिर से सुन लीजिए, हमें स्टार्ट 1 से ही करना है। 1 यहां पर डिजिट लिया, ये रहा आपका 1 डिजिट आ गया। फिर आपने क्या किया, 2 नंबर लिए, दोनों नंबर को ऐड किया और यहां पर आके कैरी ओवर चला गया। अब क्योंकि ये जो मैक्सिमम साइज है 2, वो 3 तक तो जाना नहीं है, और जब 3 तक नहीं जाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, जब तक ये टू साइज वाला, टू साइज वाला जो बार है वो जब तक लेफ्ट हैंड साइड में कंप्लीटली कॉर्नर तक नहीं पहुंच जाता है, कंप्लीटली कॉर्नर तक नहीं पहुंच जाता है, तब तक हम क्या करेंगे, हम इसको एक एक डिजिट शिफ्ट करते रहेंगे, एक एक डिजिट शिफ्ट करते रहेंगे। कब तक, जब तक ये लेफ्ट हैंड साइड नहीं पहुंच जाता है। जैसे ही लेफ्ट हैंड साइड पहुंचा फिर हम इसको रिड्यूस करेंगे।
बिना लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर पे पहुंचे हम इसको रिड्यूस नहीं करेंगे। तो जब तक ये राइट हैंड साइड में था तो हम इसको पहले लेफ्ट हैंड साइड में लाए, फिर हमने रिड्यूस किया। एक और एग्जांपल ले लेते हैं तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मैं ले लेता हूं three four five into eleven. ध्यान से देखिए, सबसे पहले सिंगल, फिर डबल, डबल को लेफ्ट हैंड साइड तक लाएंगे और फिर single, single double double one. <clears throat> ये हो गया आपका five, five four nine, three four seven और फिर सिंगल है तो ये रहा थ्री। यस, फाइव, फिर दोनों का सम नाइन, फिर दोनों का सम सेवन, फिर सिंगल नंबर थ्री। तो ये सिंगल, फिर ये दोनों, फिर ये हमने शिफ्ट कर दिया लेफ्ट हैंड साइड और फिर आखिरी में जाके सिंगल, क्योंकि ये मैक्सिमम वाला जो नंबर है वो लेफ्ट हैंड साइड पे आ चुका है। तो अब आप लोगों को आई थिंक क्लियर हो गया होगा। और हम एग्जांपल ले लेते हैं और नंबर ऑफ डिजिट्स और इंक्रीज कर देते हैं ताकि आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सो ये हो गया four two six five two into eleven. ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले सिंगल डिजिट ये रहा टू, डबल डिजिट ये रहा सेवन। अब जब तक ये लेफ्ट हैंड साइड में नहीं आ जाता है तब तक हम इसको सिंगल में कन्वर्ट नहीं करेंगे और हम इसको शिफ्ट एक एक डिजिट करेंगे। तो अगला कहां पे जाएगा, सिक्स और फाइव पर, दोनों को जोड़ा इलेवन, कैरी ओवर वन, जैसी कैरी आती है हमें लिख देना है। अगेन अब आएगा ये दो डिजिट, सिक्स और टू एट, एट में वन जोड़ा तो नाइन, फिर अगेन ये हो गया फोर और टू सिक्स। अब लेफ्ट हैंड साइड पहुंच चुका है, अब इसको हम सिंगल में कन्वर्ट कर देंगे, ये हो गया four, four six nine one seven two. वापस से देख लीजिए, ये हो गया टू, दोनों को जोड़ा सेवन, दोनों को जोड़ा इलेवन तो कैरी ओवर वन, दोनों को जोड़ा एट, कैरी ओवर वन नाइन हो गया, दोनों को जोड़ा सिक्स और सिंगल नंबर फोर। सीधा सीधा आपका ये आंसर हो गया। ये दिस इज इंपॉर्टेंट कि जो दो नंबर का जो पेयर बना है आप उसको तब तक लेफ्ट हैंड साइड तक शिफ्ट करते रहेंगे जब तक वो लेफ्ट हैंड साइड में नहीं पहुंच जाता है, और आपको शिफ्ट जो है वो सिंगल सिंगल डिजिट करनी है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. और जैसे ही वो मैक्सिमम वाला साइज आपके लेफ्ट हैंड साइड में पहुंच जाता है फिर आप उसको वापस से रिड्यूस कर दीजिए, वापस से उसको फिर रिड्यूस कर दीजिए। तो यहां पर एक काम करते हैं, मैं आपको एक और एग्जांपल ले लेता हूं। यहां पर two three four five six one two one, बड़ा नंबर और ले लिया मैंने। अब ध्यान से देखिए, single number that is one, two और वन थ्री, वन और टू थ्री, सिक्स और वन सेवन, फाइव और सिक्स इलेवन, कैरी ओवर वन, फोर और फाइव नाइन, नाइन में वन जोड़ा तो टेन, कैरी ओवर अगेन वन, थ्री और फोर सेवन, वन एट, टू और थ्री फाइव, लेफ्ट हैंड साइड में पहुंच चुके हैं, single number, this is my two, this is my final answer, this is my final answer. छोटा नंबर और ले लेते हैं, Yes, two six seven and three. जो भी दो नंबर पेयर में आते हैं उनको आप क्या करते हैं, उनको आप ऐड करते हैं, उनको आप क्या करते हैं, ऐड करते हैं। This is very very important. So वापस से बता देता हूं, वापस से ध्यान से सुन लीजिए। हमारा जो मेथड है वो इनके स्क्वायर्स पर डिपेंडेंट है। 11 का स्क्वायर 121 आया था। Single number, double number, one number, right से लेफ्ट की तरफ जाना है। ये जो बीच में आपका मैक्सिमम वाला नंबर जब भी आएगा तो आपको ये पेयर तब तक लेफ्ट हैंड साइड तक शिफ्ट करना है सिंगल सिंगल डिजिट, जब तक कि वो कंप्लीटली लेफ्ट हैंड साइड में नहीं पहुंच जाता है। जैसे ही पहुंचेगा फिर आप उसको रिड्यूस करके सिंगल नंबर यूज कर लीजिए। सेम चीज जब हम ट्रिपल वन में देखेंगे तो मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे देता हूं जो कि हम अगले वीडियो में देखने वाले हैं। वन टू थ्री टू वन, आपको अगेन यहाँ पर राइट से लेफ्ट की तरफ जाना है। सबसे पहले सिंगल नंबर यूज करेंगे, फिर टू नंबर और फिर थ्री। थ्री जो है वो आपका मैक्सिमम हो जाएगा। अगर ये थ्री वाला पेयर, तीन नंबर को आपको ऐड करना है एक साथ, तीन नंबर अगर आपने ऐड किए और उसके बाद वो पेयर जो है थ्री वाला नंबर का जो पेयर वो अगर लेफ्ट हैंड साइड में नहीं है तो आप उसको सिंगल सिंगल नंबर शिफ्ट करते जाएंगे लेफ्ट हैंड साइड। और कब तक? जब तक वो एंड पर नहीं पहुंच जाता है लेफ्ट हैंड साइड। जब वो पहुंच जाएगा फिर आप रिड्यूस करके उसको टू डिजिट और सिंगल डिजिट मतलब सिंगल नंबर पर लेके चले जाएंगे। थ्री नंबर से टू नंबर पर और वन नंबर पर कब? जब तक ये पेयर शिफ्ट होते होते लेफ्ट हैंड साइड में नहीं पहुंचता है। तो 11 वाला आई थिंक आप लोग को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यहां पर सिंपली आपको सिंगल नंबर, डबल नंबर और डबल नंबर शिफ्ट करते जाना है। कब तक? जब तक वो लेफ्ट हैंड साइड नहीं पहुंचता है। और आखिरी में सिंगल नंबर, बीच में अगर कैरी ओवर आता है तो उसको बस ध्यान रखना है। आंसर बिल्कुल सेकेंड्स में जो है वो आपको मिल जाएगा। कम से कम पांच दस नंबर अपने मन से, अपने कुछ भी मन से जो है वो नंबर्स ले लीजिए और उन नंबर्स को जो है आप मल्टीप्लाई करिए 11 से, मेथड यूज करिए, आपका ये मेथड बिल्कुल दिमाग में बैठ जाएगा और 100% आपके दिमाग में जीवन भर रहेगा। आप हर जगह इस मेथड को फिर यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बता दूं कि Magnet Brains आप लोगों के लिए सारी चीजें 100% फ्री प्रोवाइड करा रहे हैं, वो भी क्वालिटी कंटेंट। बस आपको क्या करना है, मेहनत करनी है, पढ़ाई करनी है और एक छोटा सा काम, वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you very much.